क्या होता है दक्षिण मुखी मकान होने से, किन किन समस्याओं का सामना करना पड़ता है दक्षिण मुखी मकान होने से, क्या है इसका उपाय जिससे दक्षिण मुखी मकान के इस उपाय को करने से उसके दोषों से बचा जा सके। नमस्कार, मैं आपका अपना AACHARYA RITESH PANDEY, ज्योतिष एवं वास्तु विशेषज्ञ। आज हम बात करेंगे अपने चैनल के माध्यम से कि दक्षिण मुखी मकान में रहने से किन किन समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है, साथ ही साथ इस दोष से बचने के लिए हमें कौन कौन से ऐसे उपाय हैं जिन उपायों को हमें करना चाहिए जिससे इनके दोष से हम बच सकें। तो जैसा कि आप सभी को पता है कि जो व्यक्ति दक्षिण दिशा के मकान में रहता है, दक्षिणाभिमुख मकान में रहता है, उसके गृह स्वामी को अनेकों प्रकार का कष्ट, शारीरिक, मानसिक, व्यापारिक कष्ट का सामना करना पड़ना। दूसरा, भाइयों में कटुता रहना, क्रोध की अधिकता व दुर्घटनाएं बढ़ती हैं और साथ साथ रक्तचाप, रक्त विकार, कुष्ठ आदि रोग, फोड़े फुंसी, चेचक, बवासीर, इस प्रकार के रोग आदि होने की आशंका रहती है। और इस दिशा में रहने वाले लोगों के मध्य में आकस्मिक मौत के भी योग अत्यधिक बनते हैं। तो इन तमाम समस्याओं से कैसे बचा जा सके, क्या ऐसा उपाय है जिस उपाय को करके व्यक्ति दक्षिण मुखी मकान से बच सके। बने रहिए इस वीडियो के अंत तक ताकि आपको सही जानकारी इस वीडियो के द्वारा प्राप्त हो सके। वीडियो पसंद आने पे प्लीज लाइक जरूर कीजिएगा और अपने इष्ट मित्रों में शेयर जरूर कीजिएगा जिससे उन्हें भी इस चीज की जानकारी हो सके। तो आइए जानते हैं इसके दोष से बचने के उपाय। सबसे पहले, अगर आपका मकान दक्षिण मुखी है तो आपको अपने मुख्य द्वार पे गेट के नीचे भूमि में चांदी का लंबा तार दबवाना चाहिए। पतला सा चांदी का तार दबाने से दक्षिण मुखी मकान के दोष से बचा जा सकता है। इसके साथ साथ दक्षिण मुखी मकान के दोष से बचने के लिए व्यक्ति को घर के मुख्य द्वार पे हनुमान जी के, पंचमुखी हनुमान जी का मूर्ति स्थापित करना व चित्र लगाना भी बेहद शुभ माना जाता है। तीसरा, अगर आपका मकान दक्षिण दिशा में है तो ऐसे परिस्थिति में आप अपने घर के बगीचे में पूर्व और उत्तर के कोने में यानी ईशान कोण में छोटे छोटे पौधे, हरे भरे पौधे छोटे छोटे लगाएं। ऐसा करने से भी दक्षिण मुखी मकान के दोष से आप बच सकते हैं। चौथा, दक्षिण मुखी मकान से बचने के लिए आग्नेय कोण में आपको मुख्य द्वार पे, अग्नेय कोण का अगर मुख्य द्वार है तो यदि वह लाल या महरून रंग का हो तो यह श्रेष्ठ फल देता है। या इसके अलावा अग्नेय कोण का जो भाग है जहां गेट हो अग्नेय कोण में, तो उसको हरा या भूरा रंग से भी आप रंग सकते हैं। ऐसा करने से आपको दक्षिण मुखी मकान के दोष से बच जाएंगे। ये ध्यान रहे, मुख्य द्वार का रंग जो है नीला या काला ना हो, ऐसा होने से अत्यधिक पीड़ाएं बढ़ती। दूसरा, अगर आपके दक्षिण मुखी मकान अगर आपका है तो ऐसे परिस्थिति में घर के मुख्य द्वार पे नीम का भारी भरकम पेड़ हो तो यह इस दोष को दबा देता है। तो घर के मुख्य द्वार के समक्ष नीम का पौधा होने से भी दक्षिण मुखी मकान से बचा जा सकता है। इसके अलावा और क्या क्या कुछ करें जिससे हमें दक्षिण मुखी मकान से विशेष लाभ मिले। तो ये ध्यान रहे कि यदि आपका दरवाजा दक्षिण की तरफ खुलता है तो द्वार के ठीक सामने एक आदम कद यानी बड़े साइज का दर्पण इस प्रकार लगाएं घर के उस हिस्से में, जिससे घर में प्रवेश करने वाले व्यक्ति का पूरा प्रतिबिंब उस दर्पण में दिखाई दे, जिससे घर में प्रवेश करने वाला व्यक्ति का व्यक्ति के साथ नकारात्मक ऊर्जा वापस लौटकर चली जाए। इस इस प्रकार के प्रयोजन को जो दक्षिण मुखी मकान में रहने वाले व्यक्ति करते हैं, इससे दक्षिण मुखी मकान के जो दोष है उससे बचा जा सकता है। इसके अलावा और क्या कुछ किया जा सकता है दक्षिण मुखी मकान से बचने के लिए? तो नित्य घर में हनुमान जी के समक्ष सरसों तेल का जोत जलाएं और उसमें दो कली वाली लौंग रख नित्य हनुमान बाहु का पाठ करें। जो व्यक्ति घर में जिस जिसका मकान दक्षिण मुखी हो उसके घर में अगर मंगलवार के दिन सुंदरकांड का पाठ होता है या नित्य हनुमान मान बाहु का पाठ करें। जो व्यक्ति घर में जिस जिसका मकान दक्षिण मुखी हो उसके घर में अगर मंगलवार के दिन सुंदरकांड का पाठ होता है या नित्य हनुमान बाहु का पाठ होता है, भगवान श्री राम का ध्यान करके इन दोनों में से किसी एक चीज का पाठ नित्य घर में हो तो दक्षिण मुखी मकान के दोष से बचा जा सकता है। साथ ही साथ ऐसे ग्रह गृह के स्वामी को प्रत्येक मंगलवार हनुमान जी का दर्शन करना और हनुमान जी को चोला चढ़ाना भी बेहद लाभदायक होगा। तो आज के इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं किसी नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए आप सभी को मेरा नमस्कार, जय श्री राम।